हेलो फ्रेंड्स, मेरा भी google adsense का pin aa gaya है। जैसे कि आपको थंबनेल देखकर पता लग ही गया होगा कि मेरा google adsense का pin aa gaya है। और ये पिन कितने दिन में आया और मैंने अपना एड्रेस डालने में भी गलती कर दी थी, लेकिन फिर भी ये पिन मेरे को मिल गया। और मेरे को कैसे मिला और मैंने क्या गलती की थी, ये सब कुछ आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। और ये मेरे को मेल आया था google adsense, गूगल की तरफ से, google adsense की तरफ से कि आप मेरे दस डॉलर होने के बाद आप google adsense में पिन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और मैंने google adsense में पिन के लिए अप्लाई किया और पिन के लिए जब मैंने अप्लाई किया तो उसके बाद मैंने आठ दस दिन वेट किया, लेकिन मेरा google adsense का पिन आया नहीं था। तो मैंने क्या किया, मैं पोस्ट ऑफिस के दफ्तर गया और मैंने वहाँ पर जाकर पूछा कि सर मेरी एक डाक आनी है, वो डाक आई नहीं क्या? तो उन्होंने कहा कि अभी तो सारे डाकिए जो हैं कि डाक बांटने गए हैं, आप चार बजे के बाद आना, उसके बाद आप पता करना। तो फिर मैं दोबारा से चार बजे के बाद गया, सवा चार, साढ़े चार। उस टाइम मैंने वहाँ पर पूछा कि सर मेरी एक डाक आनी है। तो उन्होंने कहा कि आपसा आपका मोहल्ला कौन सा पड़ता है जिसमें कि वो डाकिया जाता है। तो मैंने कहा कि मेरा मोहल्ला है जो भलेरिया वाला मोहल्ला पड़ता है और उसको मिनी सेक्रेटरिएट रोड भी कहते हैं। तो उन्होंने कहा आप थोड़ी देर वेट कीजिए, वो डाकिया अभी डाक बांट कर आया नहीं है। और मैं वहाँ पर बैठ गया। फिर वो डाकिया आ गया था वहाँ पर। तो मैंने उससे पूछा कि मेरी सर एक मेरी एक डाक आनी थी, वो डाक अभी तक आई नहीं, आठ दस दिन हो गए, क्या आपने कोई डाक वापस तो नहीं भेजी? उन्होंने कहा कि कैसी डाक आनी थी और क्या मतलब। मैंने कहा मेरे से एक मिस्टेक भी हो गई थी। तो उन्होंने कहा कि क्या मिस्टेक हो गई थी आपसे? मैंने कहा मैंने अपना हाउस नंबर भी लिख दिया था उसमें और नाम भी लिख दिया था, ये मेरी वाइफ वाइफ का नाम है, मैंने अपनी वाइफ के नाम से adsense का अकाउंट बनाया है। और मैंने कहा कि मैंने अपने एड्रेस में जो है अपना हाउस नंबर भी लिखा है और ये देखिए मैंने अपना शहर भी लिखा हुआ है और ये मैंने अपना पोस्टल कोड भी लिखा हुआ है और मैंने स्ट्रीट नंबर भी लिखा था वहाँ पर। लेकिन जो मैं मोहल्ला है वहाँ पर वो लिखना भूल गया, जैसे बलेरिया वाला मोहल्ला हमारा पड़ता है और इसको मिनी सेक्रेटरिएट रोड भी कहते हैं, ये मैं यहाँ पर लिखना भूल गया था। तो मैंने उनसे कहा कि मेरे से ये गलती हो गई है। उन्होंने कहा कि अभी तक कोई भी डाक जो है आई नहीं है, ऐसी कोई डाक नहीं आई है गूगल की तरफ से, और ना भी ना ही हमने कोई डाक ऐसी वापस भेजी है। तो मैंने उनसे कहा कि अगर ऐसी कोई डाक आ भी जाए तो आप वो रख लेना, मैं ले जाऊंगा, या फिर आप भलेरिया वाला मोहल्ला में आप पहुंचा देना। तो उसके बाद मैं वहाँ से चला गया। फिर मैंने चार दिन फिर वेट किया, लेकिन फिर भी मेरी कोई डाक आई नहीं थी, मतलब google adsense का पिन ये मेरे घर पर आया नहीं था। फिर मैंने सोच रखा था कि मैं दो चार दिन बाद फिर जाऊंगा पोस्ट ऑफिस, लेकिन पाँचवें दिन ही ये मेरे को मतलब अप्लाई करने के तेरह चौदह दिन बाद मिला था मेरे को। तेरह चौदह दिन लग गए थे इसको आने में और ये मेरे घर पर आ गया था। क्योंकि मेरे को ऐसे लगता है कि जो मैं पहले गया था, जो मैंने डाकिए को कहा था कि ये मेरी डाक है, ये ऐसे ही आएगी, मैं वहाँ पर मेरे से मिस्टेक हो गई है, इसी कारण से मेरे को लगता है कि ये मेरे घर पर आ गई। अगर मैं पोस्ट ऑफिस में नहीं जाता तो शायद हो सकता है कि ये डाक वहाँ पर पड़ी रह जाती, क्योंकि मैंने इसमें हाउस नंबर दिया है और स्ट्रीट नंबर दिया है, ये बठिंडा पंजाब ये सब कुछ लिखा है, लेकिन ये मैं वहाँ पर अपना मोहल्ला देना भूल गया था। और ये मेरे जाने का मेरे को ये लगता है कि मेरे को वही फ़ायदा मेरे को मिला है और ये मेरे घर पर ही आ गया है और ये मेरे को तेरह चौदह दिन बाद मिला है। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।